नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। एक अच्छा अभिनेता, एक अच्छा राजनेता हो ये ज़रूरी नहीं। एक मूवी में आपने पाँच सालों तक राष्ट्रपति का रोल प्ले किया है तो क्या आप वास्तव में राष्ट्रपति बन के सफल होंगे, ये भी कभी, ये भी किस कोई गारंटी नहीं है। ऐसा ही हुआ जे़लेंस्की के साथ, जिनके एक निर्णय ने युक्रेन को बर्बाद कर दिया। तो आज विश्व में दो नाम बड़े फेमस है, जे़लेंस्की और दूसरा नाम है व्लादीमीर पुतिन। जे़लेंस्की जिसके एक ईगो की वजह से युक्रेन है वो आज युद्ध झेल रहा है। तो क्या था उनका लाइफस्टाइल, क्या थी उनकी जीवनी, क्या है उनकी बायोग्राफी, उसके बारे में आज हम यहाँ जानने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें और देखें उनके बारे में विस्तृत जानकारी। व्लादिमीर अलेक्जेंड्रोविच जे़लेंस्की उनका पूरा नाम है। इनका जन्म है वो उन्नीस पच्चीस जनवरी 1978 में हुआ। आज वो चौवालीस वर्ष के हैं। क्रीवी रीह में इनका जन्म हुआ, जो कभी सोवियत संघ का पार्ट था, आज यूक्रेन का पार्ट है। आगे पता नहीं किस आ, किसका रहेगा। युक्रेन के छठे राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने 20 मई उन 2019 को पद संभाला। संच, इनकी संचार शैली लोगों तक बात पहुंचाने का माध्यम सोशल मीडिया रहती है, क्योंकि एक अभिनेता के रूप में इन्होंने बहुत लंबे समय तक काम किया और इंस्टाग्राम पर छाए रहते हैं। तो इंस्टाग्राम पे ये छाए थे तो उन हो सकता है इनको लगा कि विश्व रंगमंच पे भी हम छा जाएंगे और रूस जैसे महान विश्व शक्ति के सामने अकड़ने की इन्होंने हिमायत कर ली, या यूं कहें कि अपने अधूरे ज्ञान, अधूरे राजनीतिक ज्ञान, डिप्लोमेटिक ज्ञान की वजह से इन्होंने रूस से पंगा ले लिया। इन्होंने कॉमेडी में अपना जीवन कैरियर बनाया था और एक कंपनी बनाई जिसका नाम था क्वार्टल 95, जिसने सर्वेंट ऑफ the people सहित कई फिल्मों, कार्टून और टीवी शो का निर्माण किया है और ये करती भी है। जे़लेंस्की ने यूक्रेन के राष्ट्रपति की भूमिका यानी the servant servant of the people film में इन्होंने राष्ट्रपति की भूमिका निभाई, जो लगभग 2014 से 2019 तक प्रसारित हुई। काफ़ी लोकप्रिय हो गए। लोगों को भी लगा कि जब एक मूवी में काम करने वाला है, वो एक कलाकार है, एक अभिनेता है, वो राष्ट्रपति बनेगा, क्योंकि और ये ही शायद जे़लेंस्की को लगा कि मैं एक अब अच्छा अभिनेता हूँ और अच्छा राजनेता भी बन सकता हूँ। तो अपनी फिल्म के नाम पे इन्होंने एक पार्टी बनाई, the servant of the people, और उसी पार्टी को लोगों ने 73 परसेंट से ज़्यादा मत मत दिए और इनको छठा राष्ट्रपति यूक्रेन का बना दिया। लेकिन न तो यूक्रेन की जनता ये समझ पाई और न ही जे़लेंस्की की रंगमंच और जीवन के जो व्यवहारिक जीवन का जो मंच है वो अलग अलग होता है, क्योंकि एक फ़िल्म में तो रीटेक होते रहते हैं, लेकिन वास्तविक जीवन में रीटेक नहीं होता है। और उसी का खामियाजा आज युक्रेन युक्रेन झेल रहा है, क्योंकि नाटो और यूरोपियन देशों के बातों में आके जे़लेंस्की ने रूस से पंगा ले लिया। आज वो अकेले खड़े हैं और चारों ओर यूक्रेन में मातम छाया हुआ है। तो कहीं न कहीं मैं जे़लेंस्की को उत्तरदायी ठहराऊँगा इस बड़े युद्ध के लिए, क्योंकि यदि वो डिप्लोमेटिक ज्ञान उनको होता तो यदि डिप या वो डिप्लोमेटिक राजनीतिक रूप अच्छे राजनीतिक नेता के रूप में अपनी भूमिका निभाते तो शायद बातचीत के माध्यम से वो इस बड़े संकट को टाल सकते थे। लेकिन उनके जो भाषण थे कि हम युक्रेन नहीं झुकेगा, और बाद में एक भाषण आया कि छियानवे घंटे के बाद में यूक्रेन पे रूस का अधिकार हो जाएगा, तो ऐसे भाषण देने वाला राष्ट्रपति शायद ही सफल हो पाता और युक्रेन की जनता शायद आज इस बारे में सोचने के लिए मजबूर हैं कि क्या उन्होंने इतना बड़ा मत इतना बड़ा बहुमत देखकर सही किया या नहीं, ये तो भविष्य के गर्त में है। लेकिन वर्तमान में यूक्रेन है वो एक बड़े संकट में फंसा हुआ है। Thank you.